नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप पच्चीस प्रमुख खबर जानते हैं।
हेमंत सोरेन का पत्र भाजपा सांसद को कैसे मिली जे एम एम। Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने एक बार फिर आरोप लगाया है कि संवैधानिक संस्थाओं पर भाजपा का कब्जा हो गया है। मोर्चा के केंद्रीय समिति सदस्य सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि चुनाव आयोग को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा भेजा गया पत्र भाजपा के गोड्डा से सांसद निशिकांत दुबे ने सार्वजनिक किया है। उन्होंने दोनों पत्र में मुख्यमंत्री का हस्ताक्षर को अलग अलग बताया। झामुमो नेता ने सवाल उठाया है कि जब मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने चुनाव आयोग के पत्र भेजा है तो इसकी प्रति भाजपा सांसद निशिकांत दुबे को कैसे मिल गई। इससे प्रतीत होता है कि भाजपा का कब्जा संवैधानिक संस्थाओं पर भी है। इससे चुनाव आयोग की विश्वसनीयता पर संकट पैदा हो गया है। आयोग को यह स्पष्ट करना चाहिए और उन अधिकारियों के खिलाफ तत्काल कार्रवाई करना चाहिए जिन्होंने मुख्यमंत्री द्वारा प्रेषित पत्र भाजपा सांसद तक पहुंचाया। मंजूनाथ भजंत्री पर देशद्रोह की प्राथमिकी से भड़के आई ए एस। गोड्डा के भाजपा सांसद निशिकांत दुबे और देवघर के उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री के बीच छिड़ी जंग के आगे बढ़ने के पूरे आसार हैं। राज्य में तैनात भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों ने उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री के पक्ष में एकजुटता दिखाई है। अधिकारियों की नाराजगी इस बात को लेकर है कि कर्तव्य निर्वहन के दौरान स्थानीय सांसद ने बाधा उत्पन्न किया। देवघर के उपायुक्त ने इस पर प्रशासनिक कार्रवाई की तो उनके खिलाफ राज्य के बाहर दिल्ली में जीरो एफ आई आर दर्ज करा दी गई। इससे अधिकारियों के मनोबल पर असर पड़ने के साथ साथ टकराव बढ़ सकता है। जे एस एस सी स्नातक स्तरीय नियमावली संवैधानिक रूप से सही। Jharkhand high court. Jharkhand high court ने Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग स्नातक स्तरीय परीक्षा संचालन संशोधन नियमावली दो हज़ार इक्कीस को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर सुनवाई की। Chief justice doctor Ravi Ranjan और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ में लगभग तीन घंटे तक चली सुनवाई के दौरान राज्य सरकार की ओर से सुप्रीम कोर्ट के वरीय अधिवक्ता सुनील कुमार ने बहस की। उन्होंने कहा कि जे एस एस सी स्नातक स्तरीय परीक्षा संचालित नियमावली संवैधानिक रूप से सही है। इसे Jharkhand के लोगों के हित को देखते हुए बनाया गया है। सरकार को नियमावली बनाने का पूर्ण अधिकार है। राज्य सरकार की बहस अधूरी रही। मामले की अगली सुनवाई सात सितंबर को होगी। Jharkhand के पॉलिटेक्निक संस्थानों में इंजीनियरिंग डिप्लोमा में नामांकन के लिए सात से काउंसलिंग। Jharkhand के सरकारी एवं गैर सरकारी पॉलिटेक्निक संस्थानों में संचालित इंजीनियरिंग डिप्लोमा पाठ्यक्रम में नामांकन के लिए बुधवार से ऑनलाइन काउंसलिंग शुरू होगी।
Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने उन्नीस जून को ली गई प्रवेश परीक्षा का परिणाम नौ जुलाई को ही प्रकाशित कर दिया था, जिसके आधार पर यह काउंसलिंग होगी। पार्षद द्वारा जारी सूचना के अनुसार काउंसलिंग के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन तथा सीट आवंटन के लिए विकल्पों के भरने की प्रक्रिया बुधवार से शुरू होगी, जो तेरह सितंबर तक चलेगी। Jharkhand के जेलों में क्षमता से अधिक कैदी। Jharkhand के जेलों में क्षमता से अधिक कैदी बंद हैं। जिला जेलों में सबसे अधिक भीड़ है। राज्य के जेलों में सत्रह हज़ार पाँच सौ एक कैदियों को रखने की क्षमता है, लेकिन जेलों में इक्कीस हज़ार दो सौ सत्तावन लोग बंद हैं। यह क्षमता का एक सौ इक्कीस पॉइंट पाँच फीसदी है। हालांकि महिला कैदियों के मामले में ऐसा नहीं है। क्षमता से कम महिला कैदी जेलों में बंद हैं। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की हालिया रिपोर्ट में यह खुलासा हुआ है। रिपोर्ट के मुताबिक इकतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक के आंकड़े बताते हैं कि Jharkhand में सोलह हज़ार पाँच सौ पचहत्तर पुरुष और नौ सौ पच्चीस महिला कैदियों को रखने की क्षमता जेल में है, लेकिन जेलों में बंद पुरुष कैदियों की संख्या बीस हज़ार तीन सौ नवासी तक पहुंच चुकी है। मंत्री सत्यानंद भोक्ता से जुड़ी बीज घोटाला में फैसला सुरक्षित। Jharkhand के श्रम मंत्री व पूर्व कृषि मंत्री सत्यानंद भोक्ता की ओर से बीज घोटाला को लेकर हाई कोर्ट में दायर क्रिमिनल क्वेश्चनिंग याचिका पर सुनवाई के बाद जस्टिस गौतम कुमार चौधरी की अदालत ने फैसला सुरक्षित रख लिया है। प्रार्थी ने कृषि बीज खरीद घोटाला मामले से जुड़ी केस में आगे की जांच की मांग की है। आपको बता दें कि मंत्री ने निचली अदालत के आदेश को हाई कोर्ट में चुनौती दी है। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस गौतम कुमार चौधरी की अदालत ने Jharkhand के श्रम मंत्री व पूर्व कृषि मंत्री सत्यानंद भोक्ता से जुड़ी कृषि बीज घोटाले की आगे की जांच को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई पूरी होने के बाद अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। प्रेम प्रकाश की रिमांड अवधि खत्म। Jharkhand के चर्चित कारोबारी प्रेम प्रकाश उर्फ पीपी को प्रवर्तन निदेशालय की ओर से पीएमएलए कोर्ट के विशेष न्यायाधीश पीके शर्मा के आवासीय कार्यालय में मंगलवार को पेश किया गया। अदालत ने पीपी को सोलह सितंबर तक जेल भेजने का आदेश दिया। उसके साथ ही प्रेम प्रकाश की रिमांड अवधि खत्म हो गई। आपको बता दें कि प्रेम प्रकाश को रिमांड पर लेकर ईडी के पदाधिकारी अवैध खनन समेत अन्य मामलों में पूछताछ कर रहे थे। सत्ता के गलियारे का पावर ब्रोकर कहा जाने वाला पीपी उर्फ प्रेम प्रकाश को ईडी की अदालत ने पेशी के बाद सोलह सितंबर तक के लिए जेल भेज दिया है। टाटा स्टील ट्रेड अप्रेंटिस में एस सी की प्राथमिकता देने की मांग। जमशेदपुर में केंद्रीय मुखी समाज ने टाटा स्टील ट्रेड अप्रेंटिस बहाली में अनुसूचित जाति एस सी को भी प्राथमिकता देने की मांग की है। केंद्रीय मुखी समाज के सचिव महेश मुखी के नेतृत्व में टाटा स्टील के वी पी के नाम ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में एस टी की तरह एस सी को भी शामिल करने की मांग की।
पंद्रह दिनों में कोई निर्णय नहीं लेने पर जनरल ऑफिस गेट के सामने धरना प्रदर्शन की चेतावनी भी दी है। मौके पर बिक्की मुखी, कालिया मुखी, चंदन मुखी आदि मौजूद थे। Jharkhand में पिछड़े वर्गों को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण। Jharkhand में एक बार फिर पिछड़ा वर्ग ओ बी सी के लिए आरक्षण का मामला सुर्खियों में है। सत्ताधारी गठबंधन के तीनों दल अपने चुनावी घोषणा पत्रों में ही इसकी बात कर चुके हैं और एक दिन पहले ही मुख्यमंत्री ने विश्वास मत के दौरान अपने संबोधन में सरकार के इस वादे को दोहराया। कांग्रेस पार्टी और Jharkhand मुक्ति मोर्चा के साथ साथ राजद ने भी अपने चुनावी घोषणा पत्र में ओ बी सी वर्ग के लिए सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण की बात कही थी। इस घोषणा के पहले ही कार्मिक विभाग ने अपनी कवायद शुरू कर दी थी और पिछड़ा वर्ग के आरक्षण प्रतिशत को बढ़ाने के लिए कमेटी के गठन का प्रस्ताव मुख्यमंत्री के पास लंबित है। सूत्रों के अनुसार तीन सदस्य समिति के गठन को लेकर मुख्यमंत्री की स्वीकृति मिल सकती है। ज्ञात हो कि सोमवार को ही मुख्यमंत्री ने विधानसभा में कहा है कि उनकी सरकार उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान पर आधारित स्थानीय नीति और अन्य पिछड़ा वर्ग के आरक्षण पर बहुत जल्द प्रस्ताव लाने जा रही है। बुढ़ा पहाड़ पर ऑपरेशन ऑक्टोपस, बंकर ध्वस्त। Jharkhand छत्तीसगढ़ सीमा पर स्थित बुढ़ा पहाड़ पर भाकपा माओवादी के कुख्यात नक्सलियों के खिलाफ Jharkhand पुलिस ने पिछले दो दिनों से ऑपरेशन ऑक्टोपस शुरू किया है। इस अभियान के तीसरे दिन सुरक्षा बलों ने माओवादियों के बंकर को ध्वस्त किया और वहां से सभी सामग्री जब्त की है। अभी तक के अभियान में सुरक्षा बलों ने एक सौ छह से अधिक अलग अलग तरह के लैंडमाइंस, तीन सौ पचास से अधिक गोली, पाँच सौ metre cordex wire, ammonium nitrate आदि सामग्री बरामद कर ली है। दिल्ली में डटे हैं Jharkhand के राज्यपाल। Jharkhand में लगभग पंद्रह दिनों से चल रही राजनीतिक गतिविधियों के बीच हेमंत सरकार द्वारा विश्वास मत प्राप्त करने के बाद एक बार फिर सभी की नजरें राजभवन की ओर टिकी हुई है। ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की विधानसभा की सदस्यता को लेकर निर्वाचन आयोग की अनुशंसा के आलोक में राज्यपाल रमेश बैस को निर्णय लेना है। फिलहाल इस संबंध में राज्यपाल द्वारा कोई भी निर्णय नहीं लिया गया है। राजभवन की चुप्पी भी बरकरार है। अभी तक यह स्वीकार ही किया गया है कि चुनाव आयोग का पत्र राजभवन को मिला है। अब राज्य की आगामी सारी राजनीतिक गतिविधियां राज्यपाल के निर्णय पर ही टिकी है। फिलहाल राज्यपाल अभी भी दिल्ली में ही हैं। सी एम हेमंत के विधायकों को संपर्क में रहने का निर्देश। विश्वास मत हासिल करने के बाद हेमंत सरकार का आत्मविश्वास भले ही लौट आया हो, लेकिन राज्य का राजनीतिक संकट अभी टला नहीं है। प्रतीक्षा बस राजभवन के निर्णय की है। राजभवन ने यह जानकारी संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन के शिष्टमंडल को दी थी कि चुनाव आयोग ने उन्हें मुख्यमंत्री से संबंधित पत्र भेजा है। इसके बारे में वे जल्द जानकारी देंगे।
ऐसी परिस्थिति में राजभवन के फैसले पर सबकी नज़र है। सत्ता पक्ष के विधायकों को एकजुट रहने के लिए झामुमो और कांग्रेस ने खूब जद्दोजहद की है। पहले रांची में लगातार बैठकों का दौर चला, उसके बाद एक सप्ताह रायपुर के पांच सितारा मेफेयर रिसोर्ट में विधायक रहे। शराब पीने बिहार से आ रहे थे Jharkhand, नदी में बहे तीन युवक। बिहार में इस समय शराबबंदी लागू है, खुलेआम शराब नहीं मिल रही है। चोरी छुपे शराब मिल भी गई तो पकड़े जाने पर दंड और जेल का भय बना रहता है। ऐसे में बड़ी संख्या में लोग शराब पीने के लिए Jharkhand चले आते हैं। बिहार से सटे Jharkhand के विभिन्न जिलों में यह नज़ारा आम है। Jharkhand में शराबबंदी नहीं है। यहाँ से बड़े पैमाने पर अवैध शराब बिहार भी भेजी जाती है। कई बार यह पकड़ भी जाती है। बता दें, बिहार के तीन युवक शराब पीने के लिए Jharkhand आ रहे थे। Jharkhand की सीमा में प्रवेश करने के लिए कोडिया गांव के यह तीनों युवक ढाढर नदी पार कर रहे थे। तीनों बोलेरो पर सवार थे। नदी पार करते समय अचानक बाढ़ आ गई। किसी तरह युवकों ने गाड़ी से निकलकर अपनी जान बचा ली, लेकिन पानी के तेज बहाव में उनकी बोलेरो बह गई है। बच्चा चोरों की तरह काम करती है बीजेपी, कांग्रेस प्रमुख। Jharkhand कांग्रेस प्रमुख राजेश ठाकुर ने मंगलवार को भारतीय जनता पार्टी को राजनीतिक खरीद फरोख्त को लेकर बच्चा चोर करार दिया। उन्होंने कहा, हमारे विधायक कहीं नहीं जा रहे थे। बीजेपी देश की गैर बीजेपी राज्य सरकारों को अस्थिर करती है। हम हमेशा सावधानी बरतते हैं क्योंकि वे बच्चों के चोर की तरह हैं। हम सुनते थे कि एक बच्चा चोर आएगा और उन्हें ले जाओ, इसलिए हमें सावधान रहना होगा। Jharkhand कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा, जब पूछा गया कि क्या यूपीए ने विश्वास मत के बाद विश्वास हासिल किया और विधायकों को घर जाने दिया, ठाकुर ने कहा, हमने सदन में अपना बहुमत और ताकत साबित की है। मतदाता कार्ड आधार से जोड़ने पर दिलचस्पी नहीं दिखा रहे रांची के मतदाता। मतदाता कार्ड को आधार से जोड़ने का काम एक अगस्त से शुरू हो चुका है, लेकिन रांची में इसकी रफ्तार काफ़ी धीमी है। करीब एक माह बीत जाने के बाद भी सिर्फ चौदह प्रतिशत मतदाताओं के कार्ड आधार से जोड़े गए हैं, जबकि रांची जिले में वर्तमान में मतदाताओं की संख्या तेईस लाख तिरासी हज़ार छः सौ चौरासी है। आधार कार्ड से मतदाता कार्ड को जोड़ने के लिए बी एल ओ भी पूरा प्रयास कर रहे हैं, लेकिन लोगों की दिलचस्पी नहीं दिखाए जाने के कारण इसकी रफ्तार कम है। चुनाव आयोग ने मतदाता कार्ड को आधार से जोड़ने को स्वैच्छिक किया है। यही कारण है कि शहर के अधिकांश लोग मतदाता कार्ड को आधार से लिंक नहीं करा रहे हैं।
वेतन नहीं मिलने पर एच ई सी कामगारों ने उत्पादन ठप किया। वेतन की मांग को लेकर एच ई सी के कामगारों ने फिर आंदोलन शुरू कर दिया है। एच एम बी पी के कामगारों ने उत्पादन बंद कर दिया है और प्लांटों के अंदर नारेबाजी कर रहे हैं। कामगारों का आठ माह का वेतन बकाया है, उन्हें वेतन भुगतान नहीं किया जा रहा है। मंगलवार को कामगारों ने केंद्रीय श्रमायुक्त कार्यालय जाकर ज्ञापन भी सौंपा। वेतन नहीं मिलने से एच ई सी के कामगारों का आंदोलन तेज होता जा रहा है। बुधवार से दूसरे प्लांटों के कामगार भी आंदोलन कर सकते हैं। जवाहर नवोदय विद्यालय में कक्षा नौ में नामांकन के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ। शहर के जवाहर नवोदय विद्यालय में कक्षा नौ में नामांकन हेतु प्रवेश परीक्षा दो हज़ार तेईस के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ हो चुका है। इस आशय की जानकारी देते हुए प्राचार्य डॉक्टर आर पी सिंह ने बताया कि ऑनलाइन आवेदन दो सितंबर से प्रारंभ है और इसकी अंतिम तिथि आगामी पंद्रह सितंबर तक निर्धारित है। उन्होंने कहा है कि ऑनलाइन आवेदन नवोदय विद्यालय के website W W W dot Navodaya dot G O V dot in पर निःशुल्क भरा जा सकता है। डॉक्टर सिंह ने बताया कि आवेदन के लिए छात्र व छात्राओं को लातेहार जिला के सरकारी या सरकारी सहायता प्राप्त विद्यालय में शैक्षणिक सत्र दो हज़ार बाईस तेईस में कक्षा आठ में अध्ययनरत एवं जिले का मूल निवासी होना आवश्यक है। तीन बच्चों की मां ने शादी से किया इनकार तो चाकू से गोद डाला प्रेमी। बोकारो जिले के चास थाना क्षेत्र के तेलीडीह बावरी मोहल्ले में रहने वाले सिरफिरे शिवचरण बावरी ने एक तरफा प्यार में विधवा को ताबड़तोड़ तेज धारदार हथियार से वार कर गंभीर रूप से घायल कर दिया। घायल महिला को चास पुलिस ने आनन फानन में बोकारो सदर अस्पताल भर्ती कराया, जहां महिला का इलाज चल रहा है। पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए आरोपी को धारदार हथियार के साथ गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि विधवा महिला तीन बच्चों की मां है, जबकि आरोपी दो बच्चों का पिता भी है। जमशेदपुर के बीस साल के युवाओं को भी आ रहा हार्ट अटैक। जमशेदपुर में हार्ट के मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। चिंता की बात यह है कि ज़्यादा मरीज चालीस साल से कम उम्र के मिल रहे हैं। जमशेदपुर के दो बड़े हार्ट के अस्पताल से प्राप्त आंकड़ों से यह बात सामने आई है। जमशेदपुर में हार्ट अटैक से दस केस में से तीन मरीजों की उम्र चालीस साल से कम की होती है और दस में से दो लोगों की मौत भी हो जा रही है। बता दें टी एम एच में हाल में बीस साल के भी हार्ट अटैक के मामले आए हैं। गुमला की ट्रैक्टर दीदी मंजू के कृषि रिपोर्ट पी एम ओ को भेजी गई। ट्रैक्टर से खेत जुताई करने वाली गुमला जिला अंतर्गत शिवनाथपुर डहू टोली गांव की महिला किसान मंजू उरांव के कृषि कार्य की जानकारी पी एम ओ को भेजी गई है। इसकी जानकारी मिलते ही मंजू काफ़ी उत्साहित दिखी। मंजू गांव की महिलाओं को प्रेरित कर महिला कृषक समूह का गठन भी की है। बता दें कि मंजू द्वारा खेत में ट्रैक्टर चलाने से ग्रामीण काफ़ी नाराज हो गए थे। ग्रामीणों द्वारा विरोध को प्रमुखता से समाचार में प्रकाशित होने के बाद चारों तरफ से मंजू की सराहना और सहयोग मिलने लगे। धनबाद में बैंक लूटने आए लुटेरों के साथ पुलिस से मुठभेड़ में एक की मौत। बड़ी खबर Jharkhand की कोल नगरी धनबाद से है, जहां बैंक मोड़ थाना क्षेत्र स्थित मुथूट फाइनेंस कंपनी में डकैती करने आए अपराधियों की पुलिस से मुठभेड़ हुई। जानकारी के मुताबिक पाँच की संख्या में रहे इस गैंग में एक लुटेरा पुलिस के द्वारा शूट आउट में मार दिया गया, जबकि दो अपराधी गिरफ्तार हैं। इसके अलावा दो अपराधी अभी भी दफ्तर में छिपे हुए थे। बता दें, फाइनेंस कंपनी में मंगलवार की सुबह पाँच की संख्या में अपराधी लूट की मंशा से प्रवेश कर गए थे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.